ये जो कोई मेंस लिख के आया क्या इस बार का? कोई ऐसा तो नहीं मेंस लिख के ख़त्म होते ही लगा कि चलो हमारा भी ख़त्म हो गया, ऐसा लगता है, ऐसा माहौल ऐसा होता है इसलिए। बट हाँ, तो रेस्ट वेस्ट करो ना, मेंस वेंस लिख के बैठे हो तो क्या करो क्लास लगा के। और तुझे काहे ओरिएंटेशन अटेंड करना ये बता मुझे, बहुत खाली है या मिलना था इसलिए आया, सच सच बता दे। <laughs> चलो ठीक है, मेंस का पेपर देखा? इसकी आवाज़ तेज आ रही है भाई, क्या हो रहा है? मेंस का पेपर देखा कैसा आया? कंसेप्चुअल ये आ गया है, तो यूट्यूबर क्यों नहीं बन जाता? सरल भाषा में समझाओ, पेपर कैसा था? अच्छा था, खराब था, प्रेडिक्टेबल था, अनप्रेडिक्टेबल था, कंसेप्चुअल था, प्री जैसा था कि कुछ अलग है? लास्ट ईयर से क्वेश्चंस तो इजी थे, कुछ अगर हम छः सात क्वेश्चन हटा दें जो थोड़े से अनप्रेडिक्टेबल थे या डिफिकल्ट थे, उसके अलावा प्रेडिक्टेबल लाइंस पे ही क्वेश्चन था। कुछ डायरेक्ट क्वेश्चंस थे हाँ, लेकिन आजकल आंसर समझ आना चाहिए, इसलिए थोड़ा चेंज हो गया। पहले 2012-13 में ऐसा पेपर आता था कि क्वेश्चन समझ आ गया तो मतलब काम हो गया। देखा उस टाइम पबैड वबैड ये वो सब, ओहो हो, उस टाइम क्वेश्चन समझ आ गया तो आधा काम हो गया। अब आंसर समझ में आना चाहिए। सो, थोड़ा स्टैटिक था, डायरेक्ट क्वेश्चंस आए थे, कंसेप्ट बेस्ड क्वेश्चंस आए थे। इसका मतलब प्री का एक्सटेंशन था, प्रीलिम्स में तो कंसेप्चुअली पूछा था ना उसने, हार्ड कोर कंसेप्ट्स पूछे थे। मेंस वाले में भी मैं कह सकता हूं कि it was an extension of hard core concepts only. So other than few bouncers which came, which we will discuss today, उसके अलावा में बाकी हम देखें तो फिर वो कंसेप्ट बेस्ड क्वेश्चन है। मेरे अकॉर्डिंग नेक्स्ट ईयर भी सेम ही एक्सटेंड रहेगा, both in prelims as well as in mains. Prelims पे भी हम चाहें कि बहुत सिंपल बना देगा, ऐसा तो नहीं होगा कि 60 क्वेश्चंस जो इस बार डिफिकल्ट थे उसकी जगह 20 आ जाएंगे, ऐसा नहीं होना चाहिए। So there will be very high chances that you need to focus more towards the concept जो डायरेक्ट पूछा है। अब for example they asked the question related to manufacturing. India's economic growth can boom only if manufacturing is good and within manufacturing MSME and government initiative. अब देखने को तो सिंपल ही क्वेश्चन है ना, और प्रॉब्लम क्या है, 3 नंबर लाना तो इजी है, उसी क्वेश्चन में 5 नंबर लाना डिफिकल्ट है कि वो सारे कंपोनेंट्स बताने, how MSME is a silent engine of growth, how dwarfism का कंसेप्ट जो हमें इसमें ऐड करना है, एज बेस्ड पॉलिसीज या स्केल बेस्ड पॉलिसीज जो हमें लिखना है, उसी के ही एक्स्ट्रा मार्क्स मिलते हैं यार। सो, देखने में भले ही क्वेश्चन लगेगा अरे ये तो बहुत सिंपल है एंड ऑल है, बट उसके यूसेज को अगर आपको वैल्यू ऐड करना है तो वो फिर कीवर्ड्स एंड ऑल अब बढ़िया चल रहा है। अब एक case study based direct question आ गया था वैम वाला, winning hearts and minds approach component. एक आता है ना गवर्नमेंट स्कीम का क्वेश्चन, कुछ भी जो पूछता है, तो इस बार केस स्टडी बेस्ड ही क्वेश्चन आया था, सिंपल आया था। फॉर्चुनेटली तुम्हारी और हमारी किस्मत बढ़िया ही थी।
सो पेपर 1 3 ये तो थोड़े रिलेटिवली सिंपल थे। एथिक्स का पेपर कैसा था? लेंदी था? नहीं था लेंदी? लास्ट टाइम से कम था। अपन ने कौन सा अटेम्प्ट करके देखा है? बाहर बैठे हैं चाय की दुकान पे बैठ के अपन ने रिव्यू कर ही लिया था पेपर, तो क्या ही है, ये भी सही है। चलो पढ़ लेते हैं, कुछ कुछ है। Orientation Session है तो पढ़ाने की तो क्लास है नहीं, ब्रॉडली समझाऊँगा कि QEP में क्या कराते हैं, क्या यूपीएससी एक्सपेक्ट करता है, इस बार के कुछ क्वेश्चंस जो आए थे कैसे कवरेज रहा था, क्या एक्स्ट्रा कवरेज कर सकते हैं, टॉपर्स कैसे यूज करते हैं QEP को पुराने और नए में आप यूज कर सकते हो। सो ब्रॉडली आर्टिफिशियल कंपार्टमेंटलाइजेशन जो अपन करते हैं, हर बार ये क्विज खेलता हूं मैं बच्चे के साथ Orientation में, पहले उसी से शुरू कर लेते हैं। चलो अब पेपर 23 वाले दे के आए हैं, इनको पता ही है कि ये क्वेश्चन कौन से पेपर में आया था, तुझे बताना नहीं है, और तुम्हें मुझे ब्रॉडली बताना है कि ideally this, because we know syllabus is this, syllabus तो अपने को पता है कि भाई पेपर 1 में हिस्ट्री आता है, ज्योग्राफी आता है, सोसाइटी आता है, गवर्नेंस आता है, पॉलिटी आता है, सोशल जस्टिस आता है, आईआर आता है, eco, science and technology, disaster management, environment, security और ethics. Broadly you have to tell me ideally this question should come in which paper. Discuss, ये 23 के हैं, ठीक है। Discuss the consequences of climate change on food security in the tropical countries. किसमें आना चाहिए? GS3 में। अच्छा, और why did human development fail to keep pace with economic development in India? कुछ भी बता सकते हो आप, इसमें कोई इशू नहीं है। 3, दो पेपर भी बता सकते हो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। एक तो GS3 फिक्स हो गया, दूसरा GS1 या GS2। ऐसे कंफ्यूजिंग कहोगे तो एक ही ऑप्शन दूँगा फिर मैं। I need, uh, unanimous decision. 1. From being the net food importer in 1960, India has emerged as the net food exporter in the world. Provide the reasons. 3, agriculture. ये तो गड़बड़ हो गया, ये तो GS1 में पूछ लिया, ये भी GS1 में पूछ लिया, ये भी GS1 में पूछ लिया। अपन 66% पे फेल हो गए। अगर मैं इसको एज्यूम भी कर लूँ कि चलो इसमें पास हो गए हैं तो, तो ये तो फर्स्ट 2023 का पेपर, ऐसे बहुत सारे हैं, बहुत सारा फोकस किया नहीं मैंने, इस पे भी बता देते हैं। चलो आइडियली किस पेपर में बिलोंग करना चाहिए।
First question, CPEC is viewed as the cardinal subset of China's larger One Belt One Road initiative. Give a, give a brief description of CPEC and enumerate the reasons why. IR में आना चाहिए आइडियली, पेपर 2 में आना चाहिए आइडियली, बता रहा हूँ ये। How are the principles followed by Niti Aayog different from those followed by the erstwhile Planning Commission? Paper 2, logical. ऐसा नहीं है कि मैं लीडिंग क्वेश्चन पूछ रहा हूं, इन्फॉर्म्ड कंसेंट है, खुद ही बताना है तुम्हें। पेपर 2 एग्री, अब नहीं बताऊंगा आगे। 4, वन में भी बोल दे, खत्म ही कर देते हैं ना काम यार। <laughs> 3 तो बता ही दिए तुमने पेपर। Why is IRNSS? अब मैं नहीं बोलूंगा, अब तुम्हें ही बोलना है। 2 3 4, मेजॉरिटी से कर लेंगे। अच्छा, how many of you are saying paper 1? 1 2 3 4 5 6 7 और 3 3 ज्यादा है वैसे, तो उल्टा करते हैं, 3/1 लिखते हैं। Why is India taking keen interest in the Arctic region? पता नहीं, बीपीएससी में आया होगा, इसमें क्या नहीं पता। अच्छा कह रहा गलती होगा, मैं क्यों बताऊं। पेपर 1, 1 में ऐसा नहीं है फर्स्ट स्लाइड में सब 1 में आया तो यहां भी 1 में आएगा, but anyways it came in paper 1। देखो यहां तुम लोग फेल हो गए, यहां तुम लोग फेल हो गए, यहां भी मेजोरिटी में नहीं आया, फेल हो गए, यहां पास हो गए। सो पास विद 25%, लेकिन अपने को तो 45% लाना है ना, 45% लाना है ना, नहीं तो I am so proud of my state Haryana, 100 seats, 61 people we called for interview. समझ रहे हो, 100 सीट हैं, 61 बच्चों को बुला रहे हो आप इंटरव्यू में बस, बाकी सब अच्छे नहीं है। क्यों? Because they were not able to fulfil that 45% criteria. ये भी सही है यार। चलो एक और खेल लेते हैं last. Despite implementation of various programs for eradication of poverty by the government in India, poverty is still existing. Explain by giving reasons. Paper 2 कितना? और पेपर 3 और पेपर 1, तो 2 ऑब्लिक 3 लिख देते हैं। Okay, discuss whether formation of new states in the recent times is beneficial or not for the economy of India. 3 कैसे कह रहे हैं, मतलब लॉजिक तो समझा मुझे, या अपन उस मोड में आ गए हैं कि जो नॉर्मल है वो तो अपन को बोलना ही नहीं है, मतलब थोड़ा तो समझा 3 कैसे, कौन से सब्जेक्ट में डाल रहा है 3 में?
या हाँ, दिस क्वेश्चन नंबर 9। और, और कौन है 3 में? पीछे देख, पब्लिक भाग गई तेरी। जीएस 1, 1 और 2, 1। Define blue revolution, explain the problems and strategies for pisciculture development in India. Majority fail. <laughs> What is the significance of industrial corridors in India? Identify industrial corridors, explain their main characteristics. 3. Mention core strategies for the transformation of aspirational districts in India. Explain the nature of convergence, collaboration and competition for its success. 3C approach जो चलता है। Which paper? 2. कुछ तो अलग पर्सपेक्टिव लेके आता है तू। 2 कितने हैं? बहुत है। और बाकी कोई और? चलो 2। अच्छा, ऑनलाइन में भी तो बच्चे हैं मेरे पास, सॉरी यार। तो ये यूट्यूब ना 7 सेकंड पीछे चलता है एक्चुअली, तो वो प्रॉब्लम आ जाता है कि जब तक मैं अगले क्वेश्चन में आऊँगा वो कुछ और बता रहे होंगे। So policy contradictions among various competing sectors and stakeholders have resulted in inadequate protection and prevention of degradation of environment. अब आ रहे हैं क्वेश्चन समझ? क्या लगता है कितना परसेंट पास होगा? 6 में से कितने क्वेश्चन सही होंगे? <laughs> दो। खुश होके बता रहे हो दो। <laughs> क्या दो तो हो ही जाएँगे। ये तो हम डिस्कस कर रहे हैं कौन से क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर पा रहे हो। देखो एकदम फेल, मतलब 50% में भी फेल कैसे हो जाता है यार? दो भी नहीं है। अब तुम्हें ऐसा तो नहीं लग रहा सर ने गलत डाल दिया, वो चेक कर लेना भाई घर जाके, <laughs> वो सही है। खत्म हो गया काम। क्या सीखे इस ये 10 मिनट की एक्सरसाइज से? क्या सीखे कि कंपार्टमेंटलाइज तो नहीं कर सकते हैं अपन। ये जो नोट्स उठाते हैं मार्केट से या अपने नोट्स बनाते हैं, चलो आइडली इसको मैं एनवायरनमेंट में डाल दूँगा, ऐसा तो नहीं चलेगा काम। So wherever you are confuse कि ये पेपर 1 2 3 4 किसमें आना चाहिए, जब भी कंफ्यूज हो तो पेपर 1 में डाल दो, बिकॉज पेपर 1 सबसे पहले होगा। अगर एक दिन पहले रिवाइज किया है तो नेक्स्ट डे यूजुअली याद रह जाता है, लेकिन अगर एक दिन पहले रिवाइज नहीं किया तो फिर वो याद नहीं रहेगा। सो वो 2-3 जो क्वेश्चन है ना वो वेस्ट हो जाएँगे हमारे। तो whenever you are confuse put in the paper number 1, और उसके बाद जो बच जाए फिर पेपर 2, फिर जो बच जाए वो 3 और लास्ट वाला 4। तो चलाना उसको ऐसे ही है। If UPSC is not artificially compartmentalizing तो वो आपको भी नहीं करना पड़ेगा, है ना, वो नहीं कर सकते हैं, you don't have that option.
ये शेड्यूल, ये टोटल टॉपिक्स का कवरेज है, कितना कंपोनेंट रहेगा, कितना कंपोनेंट नहीं रहेगा, आइडियली किस पेपर के लिए रेलेवेंट है वो थीम। सो, जैसे गुड गवर्नेंस है, अब good governance related questions can be asked in GS paper 1, skill education and all का लिंकेज वो जीएस 1 में भी पूछ सकता है, आरटीआई को पेपर 3 में भी पूछ सकता है। सो, हमें एज ए थीम पढ़ना पड़ेगा यार कि गुड गवर्नेंस क्या है, एज ए थीम हम उसको that can be related to ethics as well, that can be related to essay as well. So you need to connect that theme with various components और various parts of the syllabus. So वो आर्टिफिशियल आप सेग्रीगेट कर नहीं सकते हैं, करेंगे तो फिर अगले साल बैठेंगे, कौन सी दिक्कत हो रही है। अभी भी मुझे समझ नहीं आया तू मेंस देके क्लास में क्यों बैठा है, तेरे आंसर तो अच्छे ही थे ना, मतलब अपन ऐसा क्यों सोच रहे हैं कि नहीं होगा। मिलने का ये क्लास में कौन से मिलने का तरीका है। चलो ये फिनिश हुआ, जनरल टैक्सेशन होगा, टैक्सेशन फिस्कल पॉलिसी है। This is the average marks of last 5 years, इसमें 23 एडेड नहीं है। सो 17 टू 22 के जो 5 साल हैं, this is the significance of that theme. As we can see agriculture 51, ये 51 कैसे आया होगा, कुछ पेपर 1 में पूछ लिया होगा, कभी पेपर 2 में पूछ लिया होगा, पेपर 3 में फिक्स 4 क्वेश्चन आते हैं इसके, 50 मार्क्स फिक्स्ड हैं पेपर 3 में इसके, दो 10 मार्कर, दो 15 marker. This is the average weightage of all these themes that we have. ये इस साल के क्वेश्चंस हैं, कुछ बच्चे होंगे अगर ऑनलाइन में उनको पता होगा कौन-कौन से क्वेश्चंस आए थे and in which all themes that we covered. कुछ 3 4 5 का एग्जांपल देके समझाऊँगा। जीएस 1 में we got almost 6 questions, GS 2 में 7, जीएस 3 में 14 क्वेश्चंस। ये कुछ जेंडर इश्यूज एंड ऑल जीएस 4 में क्वेश्चन आए थे, वो सोशल कैपिटल जो अपन सोच रहे थे कि यार अब तक आया नहीं है, वो न 1 में पूछा न 2 में पूछा, 4 में पूछ लिया, अच्छे से कवर किया था, एक्सपेक्टेड था वो। Then we have essay, girls are weighted down by restrictions, boys with demands to equally harmful disciplines. Gender issues की क्लास में मैम ने कवर कराया था। And education is what remains after one has forgotten, उसका कुछ कंपोनेंट कवर कराया था कि सिग्निफिकेंस ऑफ एजुकेशन क्या है। तो this is how I covered broadly significance of education. जब एजुकेशन थीम पढ़ाया होगा तो स्टार्टिंग में I covered this and then significance of education at the individual level as the nation और सोसाइटी लेवल पे, और इस पे अपन ने कुछ 15-20 मिनट के आसपास का डिस्कशन किया था। ये एक बाउंसर था कि connecting it with skill development programs have succeeded in increasing the human resources supply to various sectors. In the context of the statement, analyze the linkages between education, skill and employment. Before I will come into कि how we covered this particular topic, first tell me the different parts or components of this question. कितने पार्ट में तोड़ना है, थोड़ा पढ़ भी लेते हैं, ऑनलाइन वाले भी बता सकते हैं।
Does it possible to cover the whole main syllabus in just 90 days? यार I am not the right person to give the reply because मेरा आंसर होगा यस। मेरे पास एक बच्चा था जिसने 90 दिन में पढ़ के रैंक 31 लाया है, उसके अलावा कोई नहीं मिला मुझे, वो अलग बात है। बट हाँ, जब एक बच्चा ला सकता है तो पॉसिबल तो है, बट एक चीज को एक्सेप्शन कहते हैं यूजुअली, वो जनरल एग्जाम्पल नहीं है। बताओ भाई कितने पार्ट होंगे? Six. Six part of this question. एक तो 6 पार्ट किसी क्वेश्चन में बनाना ही नहीं है, एक तो वो सिन है। सेकंड, अगर 10 मार्कर क्वेश्चन है तो अच्छा अपन को तो बेसिक से पढ़ना है ना, भूल गया मैं। 150 words divided into 3 parts, introduction, conclusion जिनकी हेडिंग नहीं देते हैं अपन, और body. Introduction of a 10 marker question should be 20 to 25 words, conclusion should be 20 to 25 words, body should be 100 to 110 words divided into at least 2 part. 10 marker में 2 पार्ट तो आएगा ही, ब्रॉडली बता रहा हूं मैं। इन 80-85% ऑफ द क्वेश्चन 2 पार्ट होंगे इसमें। इसका मतलब एक पार्ट पे अपने को 50 से 55 वर्ड लिखने हैं। If you are writing 50 to 55 words और हर हेडिंग में you have to give at least 5 points, इसका मतलब हर पॉइंट पे 10 वर्ड, एक लाइन में 5 वर्ड। मैकेनिकल नहीं है, यही स्ट्रक्चर है। कुछ तो रीजन होगा ना, इतना बच्चा रैंक इंप्रूव करके चला जाता है। मतलब ऐसे कैसे शुभम कुमार एक बार सेलेक्ट हुआ, फिर मतलब सेकंड टाइम सेलेक्ट हुआ और फिर सेकंड अटेम्प्ट, फिर थर्ड अटेम्प्ट में रैंक बना गया। बहुत सारे हैं, जीवानी कार्तिक उसी का बैचमेट है, इन्हीं दोनों ने की निकाली है ना अभी एक आंसर मेंस वाली एंड ऑल। तो Jeevani Kartik was like I N A batch student था वो उस टाइम पे, कंजिक्यूटिव 2 साल, पहले साल अटेम्प्ट दिया, 90 कुछ रैंक आया, आईपीएस मिला। सेकंड टाइम दिया 80 कुछ रैंक आया, फिर आईपीएस मिला, और थर्ड टाइम में रैंक 8 आया था उसका। इसके लिए तो ऐसा क्या नया उनको ब्रह्मास्त्र मिल जाता है कि एक बार सेलेक्ट हो गया फिर हो जाता है, अपना एक बार ही नहीं हो रहा है। ऐसे कैसे जीवानी कार्तिक 5 बार इंटरव्यू दे गया, 2 सिलेक्शन ले गया, क्या लगता है? एक तो चलो किस्मत है, और क्या है, और क्या रीजन है? How can the same candidates are getting selected year by year और अपनी साले पूरी लाइब्रेरी से एक भी सिलेक्शन नहीं हो रहा है? कुछ तो रीजन ही होगा ना। बोलो भाई। तो, तो छह कर दिए, मैं गारंटी लिख के दे रहा हूँ, अगर छह छह में करेंगे कभी सिलेक्शन नहीं होगा। आर्टिफिशियली कंपार्टमेंटलाइज नहीं करेंगे ना अपन, वो नहीं होगा, वो नहीं। और क्या रीजन है? आंसर में एनरिचमेंट हो जाता है। तो दो कंपोनेंट होते हैं आंसर के, एक स्ट्रक्चर और एक कंटेंट एनरिचमेंट वाला कंपोनेंट। वो दोनों का ही डेडली कॉम्बिनेशन होता है। अगर आपका स्ट्रक्चर अच्छा है कि कितने पार्ट्स पे डिवाइड करना है, if you will write an introduction of 40 words for example, आपने देखी होंगी कुछ कॉपीज, हो सकता है आप अपने इनिशियल डेज में आप भी 40 वर्ड्स का इंट्रोडक्शन लिखते हो। तो अगर 40 वर्ड का इंट्रोडक्शन लिखोगे और 40-50 वर्ड का कंक्लूजन लिखोगे, 50 वर्ड की बॉडी लिखोगे जिसपे नंबर आने वाला है, तो नहीं आएगा ना नंबर।
फिर तो वही 2 नंबर आएंगे आउट ऑफ 10, फिर अपने को लगेगा मार्क्स क्यों नहीं दे रहा, मैं तो डेट भी लिख के आया on 24th of April 1991, 73rd and 74th Amendment Act, number नहीं देता, बेवकूफ़ है वो, UPSC does not deserve me, ऐसा नहीं होगा ना। तो उसकी कुछ बेसिक मिनिमम हाइजीन फैक्टर हैं, वो अपने को फुलफिल करना है कि एक लेजिबल आंसर होना चाहिए, अलग-अलग कलर के पेन यूज नहीं करने चाहिए, introduction should not be more than 20-25 words. वो तो कंटेक्स्ट सेट कर रहा है, अगर context setting will take 50-55 words तो गड़बड़ है ना। या कंक्लूजन को बड़ा लिख दिया, या जो पूछा है उसको डायग्राम बना रहे हैं और जो नहीं पूछा है उसको हेडिंग बना के लिख रहे हैं, वो भी गड़बड़ है। ये जो भी वैल्यू एड या कंटेंट या एनरिचमेंट जो भी हम बताते हैं उससे तो एक डेढ़ नंबर बढ़ना है ना आंसर में, 3 नंबर तो हमें मेन पार्ट से लाना है, फिर उसमें वन, वन एंड हाफ जुड़ेगा तो फोर, फोर एंड हाफ मार्क्स बन जाएंगे, अल्टीमेटली ट्रांसलेटेड इनटू 100 प्लस मार्क्स। तो जो बेसिक हाइजीन फैक्टर है वो तो रखना ही रखना है। अब बेसिक हाइजीन फैक्टर क्या-क्या कहता है कि क्या-क्या करना चाहिए, तो एक तो घर जाके एक और मेहनत करेंगे, लिखेंगे यूट्यूब पे कि answer writing session by MK Yadav, तो कुछ starting science of answer writing के स्टार्टिंग सेशन मिल जाएगा जिसमें 10-15 कंपोनेंट्स मैंने बताए होंगे, ये पक्का करने हैं और ये पक्का नहीं करने हैं, उनको एक बार नोट डाउन कर लेना और अपने पास रख लेना। Unlearning is a very difficult task. Unlearn करना जो प्रोसेस है आंसर राइटिंग लिख रहे हो वो बहुत ही चैलेंजिंग टास्क होता है, बट करना तो पड़ेगा ही कुछ वाले फेजेस में। So introduction can never be more than 20-25 words, conclusion can never be more than 20-25 words. Body में जिस पार्ट पे पूछा है उस पे कभी डायग्राम नहीं बनाएंगे, जो नहीं पूछा है उसी पे ही माइक्रो डायग्राम्स बनाने हैं बस, हमें वहीं से आधा आधा नंबर लेके आना है हमें। Every heading when you are giving, I give you lot of examples अभी आज में ही जब टॉपर्स आंसर डिस्कस करेंगे। Whenever you are giving a heading of any particular component, जैसे ये अगर पेपर है, so you have to write at least 5 points. अगर 5 पॉइंट जनरेट हम नहीं कर पा रहे हैं तो माइक्रो डायग्राम बना दो, छोड़ दो, फिर ये करेंगे ही नहीं, this can be written as this. और उसको भी ऐसे मत लिखना, उसको भी ये बनाना, या हेडिंग लिख देना कि कोई हेडिंग है जैसे प्रेजेंट स्टेटस, फिर उसके 1 2 3 4 पार्ट करके फिर बंद कर देना। तो अगर हमारे पास पांच हेड, पांच पॉइंट्स नहीं है किसी में तो हेडिंग नहीं बनाएंगे, माइक्रो डायग्राम में अपन कर लेंगे उसको use. Now again coming back to this question, skill development program have succeeded in increasing human resource supply to various sectors. In the context of the statement, analyze the linkages between education, skill and employment. So first tell me, the question is demanding how many parts? 3. कौन कौन सा? ऑनलाइन वाले ही बता दो।
इंट्रो तो हो गया, उसको छोड़ दो। इंट्रो और कंक्लूजन को पार्ट्स में काउंट नहीं करता मैं। इंट्रोडक्शन अलग, अच्छा तभी तुम छह बोल गए। इंट्रो अलग है, वो मैंडेटरी है, कंक्लूजन अलग है, वो मैंडेटरी है। बॉडी के पार्ट्स पूछ रहा हूं बस मैं। वो तो बहुत देर से बने हुए हैं, कौन कौन से? With respect to skill development कैसे बनाएगा? स्किल को स्किल डेवलपमेंट से लिंक करके कैसे बनाएगा बेटा? Single heading, there can not be two headings in this question. अगर दो हेडिंग नहीं बनानी है, सिंगल हेडिंग बनानी है, तो मतलब सिंगल हेडिंग के अंदर सब कंपोनेंट के पॉइंट बढ़ा देंगे अपन। एजुकेशन के तीन पॉइंट लिख लेंगे, स्किल के तीन पॉइंट लिख लेंगे और एम्प्लॉयमेंट के तीन पॉइंट लिख लेंगे। तो नाइन पॉइंट्स हो गए टेन मार्कर में, टेन पॉइंट्स तो अपने को लिखने ही लिखने हैं। But we can have a micro diagram after introduction. तो कुछ कुछ नया है, एक डेढ़ साल से ही चल रहा है। After introduction we can draw a micro diagram which is substantiating this statement, first statement. अब इसको स्किप तो कर नहीं सकते अपन कि skill development programs have succeeded in increasing the human resource supply to various sectors. अब अपने को चाहिए फैक्ट्स कि भाई कौन कौन से स्किल डेवलपमेंट के प्रोग्राम हैं जिसने ह्यूमन रिसोर्स की सप्लाई बढ़ा दी है। So skilled labour force in technology, formal skilled labour force कितना है, हेल्थ सेक्टर में कितना है, बाकी एक्सपोर्ट वाले में कितना है। यहां हमें कुछ कुछ फैक्ट्स चाहिए होंगे, नहीं है तो स्कीम डाल देंगे कुछ, बट सेक्टर डिवीजन कर सकते हैं अपन micro-diagram में, और उसके सामने या तो स्कीम डाल दो या फैक्ट डाल दो। ये जो लिखा है ना, तो प्रेजेंट स्टेटस या skill development succeeded supply to various sectors, वो करके यहां पे हेल्थ कर लेना कि हेल्थ में कितना इंक्रीज किया है। यहां पे फार्मा मेडिसिन कर सकते हो, यहां पे एग्रीकल्चर भी कर सकते हो, स्टार्टअप टार्टअप एटसेट्रा, यहां आईटी सेक्टर कर सकते हो। This can be one of the way of substantiating this first statement. इसको स्किप मत करना बस। यूजुअली बच्चा जो मैं यूजुअली कॉपी देखता हूं, छोड़ दो, पूछा तो है नहीं कुछ। इन द कंटेक्स्ट से स्टार्ट करता है, फर्स्ट बनाता है linkages between education skill and employment, वो नहीं करेंगे आप, ठीक है। फर्स्ट क्लास है, बहुत ज्यादा कंटेंट में नहीं घुसूंगा मैं, ठीक है। ये अपन ने देख लिया था। फिर winning of hearts and minds in the terrorism affected areas is an essential step in restoring the trust of the population.
अब वो ये स्टेटमेंट जो दे रहा है ना, उसको आगे पूछा तो है नहीं उसने, बट अपन इग्नोर नहीं कर सकते। One third of the first page you have to give to this particular statement, so you can't skip it. फिर क्या होगा ना, बेसिक हाइजीन फैक्टर्स अगर हम मिस करेंगे तो वो, वो साढ़े चार पांच कभी आएगा ही नहीं, तो इसलिए we can not skip this component, ये वाला पार्ट। फिर सेकंड हेडिंग आएगी इसके, discuss the measures adopted by the government in this respect as a part of the conflict resolution in Jammu and Kashmir. This we covered, case study जो अपन पढ़ाते हैं और उसी में यूथ एंगेजमेंट के टाइम पे अपन ने कवर कर लिया था कि क्या क्या कंपोनेंट्स अपन कर रहे हैं। Explain the term social capital, बहुत बढ़िया, ये दो तीन साल से चाह रहा हूं मैं, जैसे इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड है ना, वो मैं ऐसा दिल से चाह रहा हूं कभी तो पूछ लें आईबीबीसी, छह साल हो गए, पांच साल हो गए, कुछ नहीं रहा। एनीवेज चलो, explain the term social capital and how does it enhance the good governance. Good governance के थीम में अपन ने कवर किया था, एक्सपेक्टेड तो था कि पेपर टू में आएगा, बट पेपर फोर में पूछ लिया। What do you understand by good governance and what is the role of social capital organisation play in the governance of the country. इसमें कोई दिमाग नहीं लगाना होता, पता है। If we know what social capital is, जो अपन ने यहां पे पढ़ लिया। Second, anything with good governance we know Crabtree. Two और एथिक्स में बस वैल्यूज एंड ऑल एग्जांपल्स का ही फर्क है। अस्सी परसेंट हमारा आंसर सेम ही रहता है, only twenty percent we have to change, because अब तो इवेल्युएटर अलग अलग हो गया ना, पहले वाला तो गेम रहा नहीं अब। सो eighty percent of your question will remain same. Poverty can be asked in one two three four, कहीं भी पूछेगा। Poverty in paper one will have more social angle, but अस्सी परसेंट तो सेम ही रहेगा ना। Poverty should not only be economic, it can be psychological poverty, it can be political poverty, technology poverty. वो हेडिंग्स तो सेम ही रहने वाली हैं, एग्जाम्पल्स कुछ कुछ चेंज हो जाएंगे। सो आपका ट्वेंटी परसेंट आंसर वेरी करता है बस, बिकॉज जैसे ये गुड गवर्नेंस है, अब गुड गवर्नेंस का कंसेप्ट अपन ने तो दिया नहीं है, वर्ल्ड बैंक ने दिया था, नाइनटीन नाइंटीज़ में दिया था, आठ कंपोनेंट है उसके, उसको कैसे चेंज कर दोगे? If they have asked how social capital enhance good governance, अगर वो ये पूछ लेगा how self help group enhances good governance, तो बदल थोड़ी जाएगा। गुड गवर्नेंस के तो वही क्रैबट्री आठ कंपोनेंट रहने हैं, उन्हीं के साथ परमुटेशन कॉम्बिनेशन करना है अपने को। कितने क्वेश्चन याद करोगे गुड गवर्नेंस से? तो चालीस कंपोनेंट, तीस कंपोनेंट ऐड हो सकते हैं, स्वच्छ भारत मिशन भी ऐड हो सकता है, लोकल बॉडीज का गुड गवर्नेंस कनेक्ट हो सकता है, स्टेट बॉडीज का हो सकता है, सेंट्रल गवर्नमेंट हो सकता है, जी ट्वेंटी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, टेक्नोलॉजी हो सकता है। तो मेन पिलर क्या रखना है? गुड गवर्नेंस, उसके आठ कंपोनेंट अपने को पता नहीं। Now you just need to connect how social capital will lead to consensus oriented या रिस्पॉन्सिबल या अकाउंटेबल। तो वो जो क्रैबट्री का फुल फॉर्म है अपने को गुड गवर्नेंस के आठ कंपोनेंट है वो याद करने हैं, उसी में इसको फिट करना है, वो अपन क्लास में देख लेंगे।
Last question, explain the changes in the cropping patterns in India in the context of changes in consumption patterns and the marketing conditions that we have. So cropping pattern India किस किस से अफेक्ट होता है वो कंपोनेंट अपन ने देख लिए थे कि these are the factors which, which are deciding the cropping patterns. Last IPPC नहीं, लास्ट नहीं, एक और है। Intergovernmental panel IPCC has predicted global sea level rise of about 1 meter by 22100. अब इसमें कुछ कंपोनेंट दिया था हमने क्या क्या है और इसका इंपैक्ट क्या होगा, बट यहाँ पे वो डायग्राम्स काम आ गए जो अपन ने कुछ कुछ कवर कराए थे। ये तो लिखा ही हुआ है ना, बच्चे ने लिख दिया था कि 1 metre rise will displace 7 million people, तो फैक्चुअल इंट्रोडक्शन हो जाएगा अपना। उसके बाद तो लिखा ही है कोस्टल रीजन के कंपोनेंट्स क्या हैं एंड ऑल करके। Girls are weighted down by restrictions, boys with demands. दो कंपोनेंट है, gender stereotyping. Gender stereotyping means it can be for female, it can be for male. बोले तो कि केयरिंग एंड लविंग होना है तो वो तो गर्ल को ही होना है, और डोमेस्टिक काम करना है तो गर्ल को ही करना है। एक बार लड़के से भी पूछ लो ना, हो सकता है उसको नहीं काम करना हो, ही और he is not interested in becoming the bread earner of the family, तो घर पे रहना है। Too emotional impacts access to the leadership positions for female. आप देखते होंगे कि when, whenever the CEO position comes, so 3 hindrances in the development of female. एक तो एंट्रेंस ही नहीं मिलता है, अगर एंट्रेंस मिल जाता है तो प्रमोशन नहीं मिलता है, प्रमोशन मिल जाता है तो इक्वल सैलरी नहीं मिलती है। सो वो 3 लेवल्स डिफरेंट वाले पार्ट में। और लास्ट डिपेंडेंट रहता है कि you need to protect the women etcetera and all, तो मेल को एकदम स्ट्रांग रहना, नहीं रहना उसको गांधी बनना है, ये भी तो हो सकता है कि उसको गांधी बनना हो। सबमिसिव है, वीकर सेक्स है, इंस्ट्रक्शन टेकर्स हैं, etcetera and all, which leads to frustration, and frustration translates into domestic violence. तभी कोविड में बढ़ा था। फिर टाइम कंस्ट्रेंट एंड ऑल है। अब ये भी बहुत सारे बच्चों का रहता है कि सर मेरा पेपर पूरा नहीं होता। अब उसके दो पर्सपेक्टिव हैं, एक as a teacher which I will suggest क्या करना है और क्या नहीं करना है एटसेट्रा एंड ऑल, और दूसरा as an evaluator. As an evaluator I don't care, मुझे तो कॉपी चेक करनी है, मुझे तो पूरे आंसर चाहिए, जितने कम लिखोगे उतने कम नंबर दे दूँगा मैं, काम खत्म, no emotions attached. So you have to finish full paper, all 20 questions, सब में इंट्रोडक्शन होना चाहिए, सब में कंक्लूजन होना चाहिए, सब में लेजिबल आंसर राइटिंग होने चाहिए, सब में अंडरलाइनिंग होना चाहिए, वो सब फिक्स्ड है। अब हमें उसकी तरफ चलना है। इधर भी एक्सेप्ट मुझसे नहीं होगा तो फिर बंद करते हैं तैयारी, कुछ और काम कर लेंगे, बहुत काम है हमारे पास भी काम है। किसी का मन करे तैयारी व्यारी नहीं करना है तो theIAShub में ओपनिंग्स हैं। और सेकंड कंपोनेंट ये है कि पेपर पास करना है, तो फिर first come up with that, that वो ग्लास सीलिंग इफेक्ट कि मुझसे तो नहीं हुआ, बचपन से अब तक नहीं हुआ, पेपर कैसे पूरा, ऐसा कुछ नहीं होता यार। We have to finish the paper.
बारह तेरह क्वेश्चन बहुत अच्छे होने चाहिए, छह सात क्वेश्चन एवरेज होना चाहिए, दो तीन क्वेश्चन सबका खराब होता है। वो सेम ही स्ट्रक्चर है सारे बच्चों के साथ में। So you need to finish all this thing. अब प्रॉब्लम क्या आता है कि वो अब फिर स्ट्रेटेजी आती है हर बच्चे की अपनी अपनी कि यार अब मैं वो जो अच्छे आंसर लिखने हैं, and on an average ten marker को सेवन पॉइंट टू मिलता है मिनट और उसको टेन पॉइंट एट मिनट्स मिलता है फिफ्टीन मार्कर को, बट सब में अपन इक्वल वेटेज तो दे नहीं सकते। इसका मतलब कुछ क्वेश्चन मुझे चार पांच मिनट में कंप्लीट करने पड़ेंगे। आदित्य शर्मा जैसे ने किए हैं एक्चुअली कि आप चार से पांच जो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है उससे रिलेटेड आप ऑलरेडी लिख चुके हो तो वो तो अपन पांच मिनट से पहले कंप्लीट कर सकते हैं ना। ये गुड गवर्नेंस वाला क्वेश्चन था, जैसे सोशल कैपिटल क्या है और गुड गवर्नेंस। अगर something with good governance you have practised for almost five six questions और सोशल कैपिटल का स्ट्रक्चर डायग्राम वायग्राम अपन ने सेट करके पहले ही पढ़ा है तो अपन लिख लेंगे ना यार पांच मिनट में। ऐसा थोड़ी होगा कि पांच मिनट में अपन उसको नहीं फिनिश कर पाएंगे। तो एक तो वो साइकोलॉजिकल माइंडसेट को चेंज करना पड़ेगा कि this no answer can be completed before seven minutes. ऐसा नहीं होता। Toppers have written answers in five minutes. उसको अभी चेस्ट थंपिंग करने के लिए वो झूठ नहीं बोल रहा है। तुम ही नहीं मिले हो कि अरे वाह वाह क्या बहुत बढ़िया बंदा है, पांच मिनट में लिख देता था। उसको तुमसे क्लैपिंग नहीं चाहिए, वो अपनी प्रिपरेशन की स्ट्रैटेजी तुम्हारे साथ शेयर कर रहा है जो सच है। तो एक आंसर पांच मिनट में लिखा जा सकता है, सारे नहीं लिखे जा सकते, बट वो चार पांच क्वेश्चन तो लिख ही सकते हैं अपन जिसका अपन ने ऑलरेडी बहुत प्रैक्टिस कर लिया। अब एक क्वेश्चन आया था, what are the components of internal security. अब इंटरनल सिक्योरिटी के कंपोनेंट फोर ई चर्प जी एफ अपन ने इतनी बार पढ़ा है, वो तो अपन लिख ही सकते हैं ना यार पांच मिनट में, कैसे नहीं लिख सकते, और बेटर लिख सकते हैं। तो चार पांच क्वेश्चंस अपने को आइडेंटिफाई करके वो हमें पांच मिनट में करना पड़ेगा जो कवर करेगा अपने बाकी टाइम में। तो ये है वो टाइम वाला कंपोनेंट एंड ऑल। फिर है presenting a high impact content, multi dimensional, unique, precise point etcetera. फिर वो बच्चा कॉम्प्लेसेंसी में आ जाता है, वो भी देखना पड़ेगा आपको कि पेपर तो पूरा हो ही जाएगा, क्वालिटी का ही गेम है यार। आ, ये यूपीएससी एचएएस जैसा तो है नहीं, एचसीएस जैसा कि वो सिर्फ सिक्सटी वन को बुलाएगा हंड्रेड ओपनिंग्स के लिए। प्रॉब्लम क्या है कि सेवेंटी मार्क्स लाना ईजी है, उसी को हंड्रेड लाना का ही गेम है बस, वही मुश्किल कंपोनेंट में आ जाता है। So you have to write good, you have to make notes. तीन महीना है अपने पास अभी जहां अपन मेंस में प्रिपरेशन में दे सकते हैं इस वाले पार्ट के लिए। और यूपीएससी कोई QEP का गेम तो है नहीं, बस QEP ज्वाइन कर लो, इस तरफ से QEP में आओ, उस तरफ से सिलेक्शन हो जाओ, ऐसा कुछ नहीं है। थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूशन होगा हमारा पाँच दस परसेंट के आसपास का, उतना ही एक्सपेक्टेशन है, उतना ही हम कर पाएंगे। ब्रॉडली फॉलो आपको करना है, आंसर आपको लिखने हैं, इवैल्यूएशन के लिए आपको एफर्ट्स डालने हैं। ऐसे और भी बच्चे हैं जो सिर्फ मिलने के लिए कि सर बिजी होंगे तो क्लास भी अटेंड कर लेंगे, थोड़ा डिसिप्लिन भी आ जाएगा। इसका सिर्फ पर्पस ये नहीं है कि मिलना है, इसको एक डिसिप्लिन भी चाहिए कि जाऊंगा, बैठूंगा, देखूंगा क्या चल रहा है, एक रिवाइव होगा, दस पंद्रह मिनट के लिए इंटरव्यू का डिस्कशन कर लूंगा, बाकी तीन महीने की स्ट्रेटेजी पूछ लूंगा सर से। उसके लिए वो एक घंटा वेस्ट कर रहा है या एब्जॉर्व कर रहा है, whatever you call it as. तो ब्रॉडली हमने बस तीन महीना है, वेस्ट करने को कर भी सकते हैं, पढ़ने को पढ़ भी सकते हैं।
बट मैं फिर भी सजेस्ट करूँगा कि अभी से प्रीलिम्स मत पढ़ना, 5 महीना प्रीलिम्स के लिए ठीक है, क्वालिफाइंग एग्जाम है, एफर्ट्स डालोगे तो 80, जितनी कट ऑफ पिछली बार गई थी 80 82 उतने आ जाएँगे यार। वो तो हमारी स्ट्रैटेजी में कुछ ऊपर नीचे रहा होगा, किसी ने सी सेट छोड़ा होगा, किसी का कुछ और हुआ होगा, बट वो डूएबल है। मतलब ऐसा नहीं है कि हम भी प्रीलिम्स क्रैश कोर्स एक महीने बाद शुरू करेंगे और हम भी बोलेंगे बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है, बट वो ज़रूरी अभी नहीं है, क्योंकि अगर हम जनवरी से भी शुरू करेंगे तो प्रीलिम्स कर सकते हैं अपन 5 महीने में। ये मैं फ्रेश बच्चे के लिए नहीं कह रहा हूँ, ये मैं उसके लिए कह रहा हूँ जिसने 1-2 प्रीलिम्स दे रखे हैं, मेंस दे रखे हैं, इंटरव्यू दे रखा है, तो आप फरवरी से प्रिपेयर कर सकते हो। But don't over investment on prelims, वो नहीं करेंगे। कंपोनेंट्स हैं, कुछ हैंडआउट्स दिए हैं आज हमने, ये सैंपल हैंडआउट होंगे, वैसे ही आपको मिल जाएगा। ये एजुकेशन का है, जैसे ऑनलाइन वालों में एक साथ ही देखूँगा यार तुम्हारे आंसर बेटा, है ना। ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, उसके बाद में फैक्ट्स फिगर्स आते हैं एजुकेशन एंड स्किल डेवलपमेंट का, for example this is how we covered. Then keywords आते हैं, keywords we can use in conclusion readymade. How many of you have written more than 40-50 answers in your life? UPSC के 40-50 answers. One only. अबे तू तो अभी एग्जाम में लिखाया, और कौन है? 1 2। अच्छे से, it is a good thing. UPSC का आंसर लिखना एक अच्छी चीज है, ऐसे आधे मन से हाथ मत उठाओ, मतलब अगर लिखे हैं तो 40-50 भी नहीं लिखे हैं, 1 2 3 फोटो लेके घर भेजना पड़ेगा तुम्हारे, मुझे लग रहा है <laughs> कि तुम बच्चों को यहाँ भेज रहे हो, बच्चा तुम्हारा पैसा बर्बाद कर रहा है। सबसे डिफिकल्ट पार्ट क्या लगता है जिन्होंने आंसर लिखा है वो? इंट्रो की बॉडी की कंक्लूजन। ठीक है, एक तो इंट्रो क्वेश्चन पढ़ा समझ नहीं आया, 2-3 इंट्रो अच्छे मिले बट वो लगे अरे यार मजा नहीं आ रहा एंड ऑल। ठीक है, एक पार्ट हुआ इंट्रो। फिर ये मैं सिंगल क्वेश्चन की बात नहीं कर रहा हूँ, एटलीस्ट 5 क्वेश्चंस इन वन गो जब आप लिखो उस टाइम पे बताना। If you have written 5 questions in one go, 5 question का एक टेस्ट लिखा है, उसमें सबसे डिफिकल्ट क्या आता है? क्या इंट्रो होना चाहिए, क्या कंक्लूजन होना चाहिए? ये होता है, that is a genuine issue. Intro को कंक्लूजन बना देते हैं, कंक्लूजन को इंट्रो बना देते हैं, कंक्लूजन में अंडरलाइन करना भूल जाते हैं, इंट्रो में दे अंडरलाइन चल रहा है एकदम। और क्या एनीबडी एल्स?
स्ट्रक्चर का इशू है, क्या पूछा है क्या नहीं पूछा है एंड ऑल। तो हम सब अभी 80 से नीचे हैं, समझ लो। If these are our issues, I can guarantee it कि अगर आप एक फुल 20 क्वेश्चंस का टेस्ट लिखोगे, so none of you will be able to score even 80 marks, because 80 to 100 लाने के लिए जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो है कंक्लूजन। कि कंक्लूजन अच्छा बनता ही नहीं है, क्योंकि जो कंक्लूजन लायक आता है वो तो अपन बॉडी में डाल देते हैं, जितना हमें आता है वो तो डाल ही दिया ना। फिर कंक्लूजन में तो अपन लिखते हैं सर्वश्रेष्ठ भारत बनाएँगे, एस डी जी 5 फुलफिल होगा इससे, make in India made in India बनेगा, और स्वच्छ भारत और इसको लिंक कर देंगे, तो फिर वो एक जेनरिक सा कंक्लूजन बनता है। कंक्लूजन पढ़ने के बाद अपने को मार्क्स मिलते हैं, तो फिर वो एवरेज मार्क्स आ जाते हैं, तो अपन पहुँच गए 80 पे। इसलिए तो ये जो आपकी बेसिक हाइजीन प्रॉब्लम है भैया, ये सब 80 के आसपास से कम की प्रॉब्लम्स हैं। कुछ कुछ प्रॉब्लम कंटेंट से बढ़ जाएँगी। So if you have for example 3 different facts, अगर आपके पास होता कि एक, आ, मिलीमीटर या एक सेंटीमीटर राइस से 7 मिलियन पॉपुलेशन अफेक्ट होगा तो बन गया वो हमेशा। कोस्टल रीजन का कुछ भी क्वेश्चन आए, दैट इंट्रोडक्शन इज गुड। जैसे मैन्युफैक्चरिंग का वो क्वेश्चन आया था, अपन ने देखा था आगे जाके मैं, हाँ, ये मैन्युफैक्चरिंग का क्वेश्चन है। Faster economic growth requires increased share of manufacturing sector in GDP, particularly of MSME. अच्छा, पहले इस क्वेश्चन के कंपोनेंट्स बताओ, फिर बताता हूं जो मैं बताने वाला था। Faster economic growth requires increased share of the manufacturing sector in GDP, particularly of MSME. Intro बताओ क्या डालेंगे? पार्ट सब पार्ट्स तो पक्का पता है कि पार्ट्स तो यही पूछा है, गवर्नमेंट पॉलिसीज क्या है, प्रेजेंट पॉलिसीज क्या है, वो मेजर पार्ट पूछा है। शेयर ऑफ एमएसएमई आगे फैक्चुअल, तो दोनों पार्ट में से कुछ भी डाल सकते हैं, या तो इकोनॉमिक ग्रोथ रेट का डाल दें या इसको रिलेट कर देते हैं ना कि कहीं मैन्युफैक्चरिंग का शेयर बढ़ाओ जिससे जीडीपी ग्रोथ रेट बढ़ी हो। लास्ट ईयर का अगर अपने को डेटा पता हो, अब वो तो हमने पढ़ाया था, अब मैं उसका क्रेडिट नहीं ले सकता हूं बिकॉज आपको सब याद रहे ऐसा मुझे वो है नहीं। अब मैं कह तो सकता हूं ना इंडस्ट्रियल ग्रोथ रेट 10% था 21-22 में, उसी के इक्विवेलेंट इकोनॉमिक ग्रोथ रेट था, बट मैंने ये नोट्स में भी दिया है। Why I am not taking the credit of it, because it's very difficult at the level of the student to cram up to this level. कि 10% मैन्युफैक्चरिंग जीडीपी था तो हमारा 8% इकोनॉमिक ग्रोथ रेट था, तो उतना याद करना मुश्किल है। मैंने फैक्ट दे दिया बट आप याद नहीं कर पाओगे। So second type of, but वो that will be the best type of introduction, connecting economic growth rate relationship with the growth rate of manufacturing sector, that is the best type of introduction. But अब उन फैक्ट्स का सिग्निफिकेंस समझो आप कि why I used to give such factual information, because sometimes you have to connect these two facts in the introduction. अब ये तो याद नहीं रहेगा, मान लेते हैं, तो सेकंड क्या याद रहेगा?
अगर एमएसएमई का डेटा मैंने इंट्रोडक्शन में डाल दिया तो स्टेटमेंट को जस्टिफाई कैसे करोगे? उस स्टेटमेंट भी तो जस्टिफाई करनी है ना। You have to give certain weightage to this statement. कैसे करोगे और वो कैसे होगा? आफ्टर इंट्रोडक्शन micro-diagram बनाएंगे, उस micro-diagram में लिखेंगे प्रेजेंट स्टेटस ऑफ एमएसएमई, उसमें लिखेंगे कि हाँ वो 28-30% ऑफ दिस, 45% ऑफ दिस, 40% ऑफ दिस, वहीं तो लिखना है वो, वो तो सिंपल फैक्ट है, वो याद ही होना चाहिए। इसलिए तो इसका मतलब introduction can not be the share of MSME, so introduction has to be something related to manufacturing. अब क्योंकि ये एक इवोल्यूशन बेस्ड रिलेशनशिप पूछ रहा है, समझो इसको, डिफिकल्ट नहीं है ये, ये एक इवोल्यूशन, ये एक सिंक पूछ रहा है कि इकोनॉमिक ग्रोथ रेट और मैन्युफैक्चरिंग के अंदर क्या रिलेशनशिप है। तो अपन रिलेशनशिप स्टेटस या रिलेशनशिप इंप्रूवमेंट का एक फैक्ट अपने को पता है कि भाई मैन्युफैक्चरिंग का शेयर 17% है पिछले 30 साल से, ये तो अपने को पता है कि सिंस 1990 शेयर ऑलमोस्ट स्टेगनेंट है, फिक्स 17% के आसपास में, तो वो अपन इसमें ऐड कर सकते हैं कि 17% ऑफ मैन्युफैक्चरिंग का शेयर है। वैसा कुछ एक इंट्रोडक्शन डाल के फिर एमएसएमई का प्रेजेंट स्टेटस का micro-diagram बना के फिर प्रेजेंट पॉलिसीज कर लेंगे। ये जो आप ये बता रहे हो ना कि जर्मनी का या इसका, ये चाहिए अपने को कंक्लूजन में, एक फ्यूचरिस्टिक कंक्लूजन चाहिए which can be a case study based conclusion. तो ये वो कंफ्यूजन है जब अपने को समझ नहीं आता कि ये इंट्रो में डालूं कि ये मैं कंक्लूजन में डालूं। Intro question is very much specific to India, government policy India की पूछी है उसने, वर्ल्ड की नहीं पूछी है। So introduction ideally should be connecting something of India, not of the world. But जो आप बता रहे हो German, China etcetera and all, which we can write in the conclusion कि same relationship has been proved there, same relationship India follows that. या राइट साइड बॉक्स बना के केस स्टडी डाल सकते हैं। चाइना लिख देंगे ग्रोथ रेट इतना था, मैन्युफैक्चरिंग का शेयर इतना था, 50% ऑफ वर्ल्ड का मैन्युफैक्चरिंग करता है वो, 33% उसका, वो सारे फैक्ट्स फिगर्स, बट वो इंट्रोडक्शन में नहीं आ सकते हैं। ये था मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के इश्यूज क्या हैं। इसको अपन ने, ये जी एस थ्री में आता है मैन्युफैक्चरिंग यूजली, तो अपन मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर की एक टेम्पलेट बनाई थी, उस टेम्पलेट को इसमें लगा दिया था, पढ़ाने में पढ़ाया था, बाकी क्लास में डिस्कस किया था कि इसको मैक्रो इकोनॉमिक में डाल लो या फिर पिट चैलेंज में डाल लो। ये इंडस्ट्री के कुछ फैक्ट्स फिगर्स हैं जो मैं आपको बता रहा था कि बेस्ट केस तो यही रहता, बट वो बेस्ट केस हमेशा चलता नहीं है। ये क्योंकि एमएसएमई का क्वेश्चन है, so you have to use these keywords, MSME is the silent engine, dwarfism versus giants, policies that fosters dwarfism, perverse incentives जो चल रहा है, या फिर populist subsidies to milestone based subsidies में देना है, credit worthy MSME to MSME worthy banks and all. तो ये सारे कीवर्ड्स अपन डायरेक्टली उसमें यूज कर सकते हैं।
<clears throat> एक सेकंड देना बस बेटा। ये गवर्नमेंट पॉलिसी, यही क्वेश्चन आया, जो एग्जैक्ट पूछा है वो यही है। मैंने आपको जब पहले भी पढ़ाया तब भी बताया, government policies we need to cram. ये एग्जाम में नहीं बनती, जो बनी हुई है वही याद करनी पड़ती है और वही लिख के आनी पड़ती है। बाकी चैलेंजेस, स्कीम्स, ये अपन कितना ही बना सकते हैं ना, infrastructure, logistics related part, restrictive labour laws. अब इसमें आप कोऑपरेटिव फेडरलिज्म ऐड कर सकते हो ना अपने दिमाग से कि यार सेंटर स्टेट में अगर कोऑर्डिनेशन नहीं होगा तो लैंड एक्विजिशन नहीं होगी, तो उसके लिए अगर ये कुछ भूल भी जाएँगे अपन तो वैल्यू ऐड कर सकते हैं। गवर्नमेंट पॉलिसीज में ऐसा नहीं होता है, तो गवर्नमेंट पॉलिसीज हमें हमेशा याद ही करनी पड़ेंगी। तो the one thing which I suggest to the candidate जो आपको क्राइम करना है वो गवर्नमेंट पॉलिसीज है, क्योंकि अगर उसने पूछ लिया what all are the reformative steps taken by the government to improve PDS, इसमें पॉइंट नहीं बना पाओगे आप, क्योंकि जो स्टेप्स पूछा है वो आपको लिखने हैं, फिर लिख सकते हो other steps which are required, वो अलग कहानी है, बट ये आपको याद ही करना पड़ेगा यार। तो this you need to cram. <clears throat> कुछ केस स्टडीज हैं, मैन्युफैक्चरिंग कैसे कैसे इंक्रीज हुआ एटसेट्रा, ये तेरी Germany, Vietnam, Bangladesh etcetera and all हैं। ये फोटो नहीं बना के आना एग्जाम में, ये लिख के आना है। ये कंक्लूजन था जो मैंने बताया था कि रेडीमेड कंक्लूजन मिल जाएगा आपको। सो ये अपन ने प्रोग्रेस मैन्युफैक्चरिंग का एक कंक्लूजन बना रखा है एक्रोनिम में, और ये एमएसएमई का बनाया था scale. Faster economic growth requires increased share of manufacturing, particularly in MSME. Comment and also shifting from scale-based policies to age-based policies will ensure that MSME expand rapidly to generate economies of scale, quality employment and promote entrepreneurship. बस यहीं तक इसको फिनिश कर देंगे। ये टॉपर्स के कीवर्ड बेस्ड कंक्लूजन है, लिखने की कोशिश करना 7 से 8 क्वेश्चंस के कंक्लूजन कीवर्ड बेस्ड में जाएँ, फ्रॉम एंड टू करके, बिकॉज नहीं तो फिर वही चार साढ़े चार में अटक जाएँगे अपन। 5 लाने के लिए तो सारा कंपोनेंट अच्छे होने चाहिए। ये सिम्मीकरण की हैंडराइटिंग ही है सारी शायद, हाँ ये कुछ कुछ आकृति के हैं। Identifying the various issues prevalent in the higher education sector in India, discuss the steps taken by the government. ये है कि कैसे कैसे आप फैक्ट्स को यूज कर सकते हो, कीवर्ड्स को कहाँ यूज कर सकते हो, over regulated, under governed, massification of education, university bureaucracy etcetera and all. ये हैं जो, जो आंसर्स आते हैं ना कि minimum usage of words and best answer. तो यहाँ पे आप इज एम आर यूज नहीं कर रहे हो, मैंने बताया था ना आपको कि हर पॉइंट में 2 लाइन से ऊपर नहीं हो सकता, 10 वर्ड से ऊपर नहीं होंगे। So if you start using is M R तो, तो पॉइंट जनरेट होंगे नहीं ना। In just these 3 lines she has used 3 keywords and not even requiring the explanation of that. अब मैसिफिकेशन ऑफ एजुकेशन को एक्सप्लेन थोड़ी करना है, ये तो वैसे ही चल जाएगा।
Over regulated and under governed, ये भी वैसे ही चल रहा है। यूनिवर्सिटी ब्यूरोक्रेसी, ये भी वैसे ही चल रहा है। डिग्री शॉप्स, ये भी वैसे ही चल रहा है। So in none of the answers of SIMI और majority of the toppers you will not find कि उनका सिंगल पॉइंट दो या तीन लाइन से ऊपर जाता है। तो, तो बेसिक मिनिमम हाइजीन हो गया ना, केस स्टडी है अपने लिए। बाकी श्रुति शर्मा एंड ऑल इन सब की कॉपी आप देख लोगे, नहीं देखिए तो और देख लेना। मैंने टीम को एक और काम बोला है कि इस बार जितने भी बच्चों के 125 से ज़्यादा मार्क्स आए हैं किसी भी पेपर में, उनकी कॉपी उठा लो मार्केट से। किसी ने कहीं दिया होगा, किसी ने हमारे यहाँ, किसी ने कहीं की दिया होगा, एटसेट्रा एंड ऑल, और उसको अपन टॉपिक वाइज में डिवाइड कर देते हैं कि Cropping pattern जो सिलेबस में लिखा हुआ है, अब उस बच्चे की रैंक हो सकता है 115 आई हो, 120 आई हो, 200 आई हो, बट उसके जी एस थ्री में तो हाईएस्ट आए हैं, या जी एस थ्री में तो 105, 102, 101 नंबर आए हैं, तो उनके बेस्ट आंसर्स उठा के वो कंपाइल करना है। तो वो कंपाइल हो जाएगा, वो आपको मिल जाएगा। उसको शेयर मत करना, थोड़ा कॉपीराइट इशू आ सकता है, समझ गए? ओ म्यूट करना भूल गया। हाँ अब बता क्या चेंज हो जाएगा उसमें, बता कोई एक नंबर बता दो चेंज हो जाएगा। मैं बता रहा हूँ मैन्युफैक्चरिंग का शेयर 30 साल से सेम है, more than your age hopefully. क्या ही चेंज होगा ये बताओ, unless and until there is some covid ovid and all, क्या चेंज होगा? एग्रीकल्चर का शेयर जब से तुम पैदा हुए हो तब से सेम चल रहा है, उसका शेयर कंट्रीब्यूशन टू एम्प्लॉयमेंट कभी 43 हो जाएगा, 44 हो जाएगा, अपने को ये तो लिखना नहीं है 44.27। ये जो फैक्ट्स है ना, दे कितना प्लस माइनस 5%, मतलब ऐसा लिख के तो देता नहीं है यूपीएससी, बट हाँ मतलब 44 की जगह 43 भी लिख देगा तो क्या ही हो जाएगा, और 42 भी लिख देगा तो क्या ही हो जाएगा। अलग सोर्स है, अलग फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है, हो सकता है सर्वे ने कुछ और बोला हो और आरबीआई रिपोर्ट कुछ और कह रहा हो, तो उसमें तो क्या ही है। तो प्लस माइनस 5% तो चलेगा ही। ये ही है अननेसेसरी इंफॉर्मेशन जिस पे अपन फोकस करते हैं। Fact will not give you even 0.5 marks, one fact, but that single statement might give you 0.5 marks. तो अपने को वो एनालिटिकल माइंडसेट रखना है, फैक्चुअल इंफॉर्मेशन का गेम नहीं है ये कि सिर्फ fact, fact is only to substantiate your thoughts. तो पहले वो एनालिटिकल माइंडसेट जनरेट करेंगे, फैक्ट्स तो तू 10% भी ऊपर नीचे लिख देगा अदर केसेस में तो चल जाएगा। ओ डेटा अब स्मार्ट हो गया मैं। तो कुछ केसेस में तो अब सीवीसी या एनआईए या इसके कितने केसेस आए, कितने कोर्ट में अप्रूव हुए, वो थोड़ी याद रखोगे। फजी करना कर देंगे 3%, अब हो सकता है 1.5% हो।
ठीक है, ये फैक्ट्स, इसको मैं micro-diagram कहता हूँ ना, कि further steps which are required. Usually micro-diagrams में आप 3 या 4 पॉइंट ही लिखा करो बस, क्योंकि अगर 5 पॉइंट है तो हेडिंग ही बना देंगे, तो 3 या 4 पॉइंट्स का एक micro-diagram आएगा। हायर एजुकेशन आ गया, ये कीवर्ड्स आ गए जो अपन ने पढ़े थे, commodification of education, massification of higher education etcetera and all, facts, figures, ये केस स्टडीज हैं जो अपने को लिखनी है, ये हम हमेशा कवर कराते हैं। कवरेज holistic होनी चाहिए, तो पूरा एकदम। ये एजुकेशन का वे फॉरवर्ड है, यूनिवर्सल जो अपन यूज करते हैं, ये फाइनल कंक्लूजन में अपन कैसे यूज कर सकते हैं। Keywords, case studies, over reliance on the metrics of GER to gauge the development in education in India is problematic, analyze and suggest ways to address the issues. ठीक है, ये केस स्टडीज हैं, ई तालीम है, MOOC है, बच्चे ने यूज किया है, मल्टी लेवल लर्निंग बाय प्रथम है, ये पोटा केबिन स्कूल एक्सेट्रा, ई तालीम एक्सेट्रा, यहां से उठा के आप सीधा यूज कर लोगे। A rise in the buffer stock while ensuring food security puts pressure on the infrastructure and prices of the food grains. तो फूड कूपन्स हैं, अम्मा किचन है एटसेट्रा, रोटी बैंक है, रॉबिनहुड आर्मी है, तो वो अपन यहाँ यहाँ कवर कर लेंगे, उठा के डालते रहेंगे। याद रखना QEP एक रिवीजन का गेम नहीं है, कोर्स महंगा है, एफर्ट्स बहुत सारे हैं, बहुत मेहनत करता हूँ, टॉपर्स को भी बुलाते हैं, वैल्यू एडिशन भी करते हैं। अपनी मेरी तरफ से मेरा बेस्ट कोर्स है, मतलब ये समझ लो आप, एक बार के रिवीजन से आपका काम नहीं होगा, unless and until you revise a course like QEP. If you are enrolling, you have to revise it for 4-5 times, तभी फायदा मिलेगा, लेकिन मिलेगा पक्का। ऐसा नहीं है कि अपन QEP ज्वाइन करें और उसको पढ़ें और उसका फायदा नहीं, ये नहीं होगा, दिस आई इंश्योर। लेकिन अपन ज्वाइन करें और अपने आप एक रीडिंग में अरे यार नहीं, ऐसा नहीं होगा। ये this is like GC Leong, पढ़िए, फर्स्ट टाइम पढ़ते हैं तो अरे बहुत डिफिकल्ट है यार, सवाल भी नहीं आता, कुछ नहीं आ रहा है ना। फिर सेकंड टाइम में लगता है यार ठीक है थोड़ा तो इंटरेस्ट आया, फिर थर्ड टाइम, फोर्थ टाइम, पाँच, चार पांच बार चाहिए जीसी लियोंग समझने के लिए। Same is with the product like QEP, first time में नहीं आएगा समझ में, या कम आएगा समझ में, या Pre+Mains के बीच में पढ़ोगे तो कुछ नहीं आएगा समझ में। उसको चाहिए 3-4 महीने अभी के और 2-3 महीने Pre+Mains के बीच के। अगर 4 या 5 बार रिवाइज कर लिया तो अपन सॉर्टेड है, फिर अपने को कहीं दाएं बाएं में जाने की जरूरत नहीं है। This content is more than enough. Agriculture tunnel vision, ये है जो मैं बता रहा था कि आपको just after introduction you can draw a micro-diagram. तो आफ्टर इंट्रोडक्शन micro-diagram या फॉर्मूला बेस्ड करके आया कुछ फॉर्मूला, गुड, वो एकदम नया है, मतलब राइटिंग फॉर्मूला समथिंग is एकदम इसी बार तुम लोगों ने यूज किया होगा और किसी ने यूज नहीं किया होगा। हाँ बोलो क्या कह रहे थे?
नहीं नहीं, डायग्राम का डिस्क्रिप्शन कभी भी जरूरी नहीं है, इसीलिए डायग्राम में वो एरोज वेरोज चल जाते हैं, तो उसकी जरूरत है ही नहीं। And whenever you are confuse कि एक्सप्लेनेशन चाहिए नहीं चाहिए, टीचर सही बोल रहा है गलत बोल रहा है, हमेशा कुछ अच्छे टॉपर्स जिनके एक्सपोनेंशियली हाई मार्क्स आए हो उसकी कॉपी उठा लो, देख लो, खत्म करो काम। अगर किसी बच्चे के जिस फॉर्मेट में लिख के कोई सच में ही पेपर पास कर रहा है, और वो भी फर्स्ट अटेम्प्ट में कर रहा है या सेकंड में कर रहा है, थर्ड, किसी भी अटेम्प्ट में कर रहा है, बट नंबर अच्छे आ रहे हैं, इसका मतलब टेस्टेड मॉडल है। और सेम वे ऑफ राइटिंग पाँच छह बच्चों का है, तो इसका मतलब वो प्रूव्ड है काइंड ऑफ। अब कोई इवैल्यूएटर का सरक ही जाए दिमाग तो कुछ कह नहीं सकते हैं, but this is usually you don't have to explain anything. अब हाँ, ऐसा हो सकता है कि हायर प्रोडक्शन में आपके पास फैक्ट फिगर है तो इसको एनरिच कर सकते हो, जो श्रुति शर्मा ने किया था तभी 494 आए ना, उससे पहले 3-4 साल में किसी के आए थे ना, उसके बाद वाले साल में आए। 494 is like exponentially high marks, मतलब वो लाना बहुत ही मुश्किल है। एवरेज आप 125 के आसपास में ला रहे हो हर पेपर में, very difficult. So higher production में यहाँ लिख सकते हो अगर आपके पास ज़्यादा है कि इंडिया का डाल दो कि भाई at the time of independence 50 metric ton था और अब 350 मैट्रिक टन है। अब वो नॉलेज है तो लिखो, जैसे जैसे लिखते चले जाओगे वैसे वैसे ही 80 लाना ईजी है, 90 लाना थोड़ा सा डिफिकल्ट है, 100 लाना बहुत डिफिकल्ट है। जी एस थ्री में 102 हाईएस्ट थे इस बार बस, और उसके बाद 100 बस। जो टॉप 50 रैंकर्स में भी 80, 85, 90 के आसपास में बतेरे बच्चों के आए हैं। 110 लाना उतना ही मुश्किल है, वो तभी आता है फिर वो आधा आधा नंबर जब बहुत सारे फैक्ट्स हैं, बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, बहुत सारा नॉलेज है। इसलिए अगर वो जैसे जैसे लिखते जाएँगे वैसे वैसे बढ़ते जाएगा। ठीक है, ये micro-diagram हो गए। इसमें गड़बड़ है, never draw two consecutive micro-diagrams, वो नहीं बनाना है अपने को कभी, उसको अवॉइड करेंगे। ठीक है, ये क्या है micro-diagrams वाला कंपोनेंट। तो ये छोटा छोटा micro-diagrams हम पेपर में बना लेंगे। कोई भी डायग्राम हम नहीं बनाएँगे जो more than half of the page लेके जाता है, उसका टाइम वाइम सब जा चुका है अभी। देर वाज अ टाइम 2017, 18 या उससे पहले जब तक चलता था वो, अब नहीं चलता है। फिर तुम कहीं जाओगे ऑनलाइन में, फिर किसी टॉपर की कॉपी देखोगे, फिर कहोगे अरे सर उसका तो 120 रैंक आया, उसने तो सब कुछ डायग्राम वायग्राम बनाया है। थोड़ा डेट देख लेना, कौन से साल की कॉपी है वो देख लेना, और वो एक्सेप्शन भी हो सकता है, हो सकता है जनरल के नहीं आ रहे हों। तो जो मेरा सजेशन रहेगा, never draw a diagram which is taking more than half of your page. उससे छोटे छोटे ही डायग्राम्स बनाने हैं अपन। ये micro-diagram है, ये डायग्राम है, इसकी बुकलेट हमने दी भी थी इस बार, मेंस वाले बच्चों के लिए दी थी, आप लोगों को भी मिली जाएगी वो। और theme wise there are some most repeated themes, तो उन मोस्ट रिपीटेड थीम्स के कुछ डायग्राम्स हैं। इन, इनके टाइम पे थोड़ा हरी में बना था जल्दी जल्दी, अब टीम के पास टाइम था तो थोड़ा और वैल्यू ऐड करके और इंप्रूव करके बनाया।
इंडिया का मैं अगले होमवर्क में डालो, अगली बार की क्लास में आने से पहले इंडिया के मैप बना के लाने हैं। लिखो, भूलोगे। इंडिया एंड वर्ल्ड बना के आए हो एग्जाम में? गुड। कितने मैप बनाओगे? 7 से 8 में क्या होता है, कहाँ सीखेगा तू 7 से 8 में? ऑलरेडी बनाते हो? जो जिसने आज तक नहीं बनाए वो बनाएगा 50, 50। अच्छा एग्जाम में, ओ, एग्जाम में तो अलग बात है, ज्योग्राफी ऑप्शनल है क्या? सो 50 मैप्स बना के लाएँगे। इंसेंटिव क्या होगा, मतलब क्यों बना के लाए हम? नहीं वो तो मैं सोच रहा हूँ ना, तुम्हें इतना पता होता तो अब तक बनाया होता। अपन इस पे चलते हैं। तो why you should do it, मतलब ऐसा मैप बनाओगे उस, ऐसा क्यों करोगे तुम मेरे लिए? हम्म, तुम्हारे 10 क्वेश्चन मैं पर्सनली चेक करूँगा। Trust me, 10 questions evaluated by faculty. ओहो हो, एक बार टेस्ट सीरीज ज्वाइन किए तुम में से किसी ने? Fair intro, nice point, good conclusion. जब उस 25,000 देके उस त्रस्ता से बाहर निकलते हो ना, तब तुम्हें एहसास होता है अरे ये तो वेस्ट हो गए वैसे। तो इवन 10 क्वेश्चन इवैल्यूएटेड जिसमें फैकल्टी आपको 20 मिनट दे रहा है, trust me it is much better than your full test series. अगर आप 50 मैप बनाओगे इंडिया के तो 10 क्वेश्चन, और अगर 20 मैप बनाओगे वर्ल्ड के तो 10 और क्वेश्चन, तो 20 क्वेश्चन इवैल्यूएट करूँगा मैं पक्का। तो अब सोच लो किस किस को करना होगा, और वो मैप अप्रूव होंगे, बना ऐसा नहीं कुछ भी बना दिए, ट्रायंगल बना दिए काम खत्म। अप्रूव मैप्स होने चाहिए, वो मैप अच्छे बनाने पड़ेंगे आपको। ठीक है, ये मैप की बुकलेट भी दी थी क्या मैंने? नहीं, अपलोड की थी बस, इंक्लूडेड था उसी के अंदर ही पार्ट होगा एटसेट्रा एंड ऑल। ये सब हैंड रिटन मैप्स हैं यार, हैंड ड्रॉन मैप्स है मतलब। एक्रोनिम्स, ये भी कुछ नया है, कुछ एक्रोनिम यूज किया था एक आध क्वेश्चन में, किया? गुड गुड, बस हो गया खत्म। डाउट्स अनएक्सपेक्टेड खत्म हो गया, कुछ और एक्सपेक्टेड था क्या कि आगे और कुछ होगा, तो अचानक से खत्म हो गया? बोलो क्या है, ओवर हो गया, टू मच हो गया। पहले मैं QEP में एडमिशन लेके मैं पेपर देने जाता था बच्चों का, फिर अब मैंने बंद कर दिया हूँ, अब तुम्हें खुद ही पढ़ना पड़ेगा यार। <laughs> अब थोड़ा बदल गए हम। तो पढ़ना तो ऐसा थोड़ी होगा कोर्स एनरोल किया और सिलेक्शन ऐसा थोड़ी होता है। पढ़ना पड़ता है, डायरेक्शन होता है। हम तो सिर्फ ट्रैफिक के हवलदार हैं, वो कांस्टेबल हैं बस। We can only show you the direction. ये जाएगा चंडीगढ़, ये जाएगा जयपुर, ये जाएगा आगरा, जाना हो तो। तो वही का गेम तो वही है, but direction plays a major role. How many of you have given more than 2 attempts? 1, 2. They understand more the significance of direction. उनको पता है। एनीवेज, 3 महीने में 50% टाइम आप अपना जीएस को देंगे और 50% टाइम अपन ऑप्शनल को देंगे, unless and until you have completed optional की क्लास अगर लगानी है, और टेस्ट सीरीज भी फुल। तो अगर आपने टेस्ट सीरीज तक कंप्लीट कर दिया है ऑप्शनल, तब तो आप जीएस को एक्स्ट्रा फोकस कर सकते हैं। अदरवाइज 50% वेटेज आप इसको देंगे, 50% उसको। हाँ, इसके सिलेबस में एक चीज और कवर करनी है मुझे कि अगर अपन इसको फॉलो करते हैं जो शेड्यूल होगा QEP का, तो 3 बार सिलेबस हो जाएगा अपना 15 जनवरी तक, है ना। पहला जो क्लासेस होंगी, अच्छा ये वाले पार्ट रह गए, what will be the schedule of the class, ये शेड्यूल रहने वाला है। 4 अक्टूबर से क्लासेस होंगे। ये फैकल्टी नेम है, कुछ टॉपर सेशन करवाता हूं, वो बोनस है। They are value added above this schedule, above these classes. अगर गौरव से या किसी भी टॉपर से अगर हम गुड गवर्नेंस का टॉपिक करा रहे हैं, that does not mean कि Piyush sir will not take good governance. You will also get the good governance which I took last batch में। तो आपको मेरे सेशन मिलेंगे, वो रिकॉर्डेड होंगे पिछले बैच के। आपको पीयूष सर के सेशन मिलेंगे जो लाइव होंगे आपके ऑफलाइन या ऑनलाइन में, और आपको किसी एक और टॉपर के सेशन होंगे जो आपको रिकॉर्डेड मिलेंगे। तो आपको ये नहीं है कि ये जो मेंशनिंग ऑफ फैकल्टीज है उनके अलावा में फैकल्टी आ जाएंगे या कुछ और हो जाएगा और वही session. No, they are value added. अब वो वैल्यू एडेड क्यों कराते हैं? Because toppers perspective is very much relevant, और स्पेसिफिकली दोज टॉपर्स जो ऐसे नहीं बन गए हैं, जिन्होंने थोड़ा यूपीएससी के मार्केट को समझा है, थोड़े फेलियर्स देखे हैं, कुछ सिलेक्शंस देखे हैं, थोड़ा एफर्ट्स डाले हैं, so they understand answer writing better. तो उनसे ही डिस्कशंस जो, आ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं उसका डिस्कशंस भी वही लेंगे, और कुछ कुछ थीम्स वो लेंगे जिस, जिसमें मुझे लगता है कि वो अच्छा कमांड करते हैं। If a topper is scoring more than 300 marks in any optional for consecutive years, कुछ तो होगा ना उसमें, मैं नहीं पहुंच सकता वहां तक। तो अगर उसके सेशन देखोगे तो एक अलग पर्सपेक्टिव मिलेगा। सो कोशिश करना दो अलग-अलग सेशन देखने की, उसका सेशन भी देख लेना, मेरे वाले तो अटेंड करोगे ही तुम। So this will be the schedule. ये टोटल, uh, नाइन्थ ऑफ दिसंबर तक ब्रॉडली क्लासेस चल रही हैं। यहां तक फर्स्ट टाइम खत्म होगा।
उसके बाद में आपके हर थीम पे मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चंस का टेस्ट होगा। So there will be 12 test, हर टेस्ट में करीब करीब 10-12 के आसपास में क्वेश्चंस होंगे। They will be expected questions on those themes. Previous year वाले हर थीम के बाद में होंगे। तो अगर ट्वेंटी नवंबर को कोई क्लास है तो ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर को उसका टेस्ट हो जाएगा। अगर कोई थीम एक सेशन से ज्यादा चलता है, for example if this theme of agriculture will take 3 sessions, so there will be only one test having 10-12 questions on 25th of November. So first level of revision यहां हो गया, second level of revision most probable questions MPQ के जो टेस्ट होंगे वहां खत्म हो जाएगा, और third level full length test है। तो ये सब मिला के करीब करीब 15 जनवरी हो जाएगा अपने को। फिर शेड्यूल ऑफ द टेस्ट मैंने आपको बताया है, who will be taking other classes वो मैंने आपको बता दिया। इसकी आपको हार्ड कॉपी मिल जाएगी, वो ले लेना। When will be the discussion, हाँ जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है उसका इवैल्यूएशन नहीं होगा, उसमें आपको toppers hand written model answer मिलेंगे, टॉपर से डिस्कशन मिलेगा, और टॉपर का डिस्क्रिप्शन है, जैसे निवृत्ति कर रहा है इवैल्यूएट, क्लास में बैठ के कराता है एटसेट्रा, उसकी मर्जी है, बट मैं उसे फोर्स नहीं कर सकता कि भाई तुझे मेरे सारे बच्चों के पेपर इवैल्यूएट करने हैं। अब तुम्हारे बैच से पहले तक 450 बच्चे हैं इस पुराने वाले बैच में, कितनों की कॉपी इवैल्यूएट करेगा वो? तो वो उसकी कोई गारंटी नहीं है मेरी। लेकिन जो एमपीक्यू के टेस्ट हैं वो सब इवैल्यूएट होंगे। सो पीवाईक्यू की कॉपीज इवैल्यूएट नहीं होंगी, उसमें आपको टॉपर का डिस्कशन मिलेगा, टॉपर्स के हैंड रिटन आंसर्स मिलेंगे। इसके बाद जो सेकंड रिवीजन होगा जिसमें एमपीक्यू होगा, उसके डिस्कशंस मैं खुद लूंगा या जो भी रिस्पेक्टिव फैकल्टी है वो डिस्कशन लेगा। एक इवैल्यूएशन होगा जो इवैल्यूएशन टीम से इवैल्यूएशन होगा। अगर हम तब तक अच्छा परफॉर्म करते हैं, कुछ कुछ और करते हैं, informally you can show me the answer copy, वो हमने पहले भी देखी है, आगे भी देखेंगे। कमिटमेंट नहीं है उसका कि पक्का गारंटेड ही है कि हम उसको आपको मेरे से इवैल्यूएशन मिलेगा, नहीं, आपको इवैल्यूएशन मिलेगा टीम से जो जनरल इवैल्यूएशन होता है। But if you are a good candidate, faculty usually free रहता है जनवरी के मौसम में, जैसे पिछले एक महीने में हम फ्री थे, बट अगर उससे पहले चले जाओ अगस्त में, जुलाई में, तो बिल्कुल फ्री नहीं थे, तो कोई इवैल्यूएशन नहीं हुआ ब्रॉडली। ये भी देखोगे तो ये क्लास के जस्ट बाद इवैल्यूएट करवा लेता था, सेशन खत्म हुआ वहीं दो आंसर दिखा दिए, काम खत्म हो गया। और जो फुल लेंथ टेस्ट होंगे वो भी इवैल्यूएट होंगे। तो ये रफ स्ट्रक्चर रहेगा evaluation. Test will be held in the centre, आपकी मर्जी है, आप अगर यहां आके लिखना चाह रहे हैं हम एक फिक्स टाइम स्लॉट दे देंगे आपको, आप ऑफिस में आ सकते हो, यहां बैठ के लिख सकते हो। पीवाईक्यू में मेरा सजेशन यूजली रहता है कि अगर O R N and all यहां रहते हो तो टेस्ट सेंटर आके लिखो, और ऑनलाइन वाला बच्चा है तो ऑनलाइन लिख सकता है। लेकिन जो एमपीक्यू है वो मैं चाहूंगा कि यूजली आप कोशिश करो ऑफलाइन में ही बैठ के लिखो, आप क्लास में आओ, यहीं बैठ के आंसर लिखो, टाइम फ्रेम में लिखेंगे, बिकॉज पीवाईक्यू के क्वेश्चंस 5-5 हैं, एमपीक्यू के क्वेश्चन 10-10 हैं पर टेस्ट में, तो एक टेस्ट का एनवायरनमेंट देगा आपको। सो लिमिटेड टाइम में आंसर लिखना, कंपटीशन, रिलेटिव फीलिंग, वो आपको मिलेगा। सो मैं कोशिश करूंगा कि वो आप यहीं पे लिखो। ऑल्सो एमपीक्यू के डिस्कशन जस्ट आफ्टर टेस्ट होंगे, <coughs> आप आओ टेस्ट लिखो, टेस्ट खत्म, डिस्कशन फिनिश।
Classes on 400 PYQs will be recorded और लाइव, वो टॉपर्स के ही हैं, तो अगर किसी टॉपर ने बोला कि नहीं मुझे लाइव लेना है तो लाइव होगा, अगर उसने बोला रिकॉर्डेड है तो रिकॉर्डेड होगा। मटेरियल ऑनलाइन वाले पार्ट्स के लिए कब से डिस्पैच हो जाएगा, ये हमेशा ही दुख रहता है, कब मटेरियल जाएगा कब नहीं जाएगा। सो दो पार्ट्स में मटेरियल जाता है, करीब करीब 12-13 बुकलेट अभी डिस्पैच कर देंगे और बाकी बचा हुआ जब जब 15 अक्टूबर के आसपास में डिस्पैच करेंगे। ऑनलाइन में आपको कंटेंट मिल जाएगा। एनी अदर डाउट्स? अच्छे आंसर्स हैं। हाँ, ये जो 4 अक्टूबर से पहले पहले क्या करोगे, 4 अक्टूबर से पहले जो भी बच्चे हैं वो अपनी बुक्स कलेक्ट कर लेना और इन बुक्स के आंसर्स पढ़ लेना। रटने नहीं है, याद नहीं करने हैं, वो माहौल समझना है कि कैसे ये आंसर्स लिखते हैं। तो एक दिन में करीब करीब 70% ऑफ द बुक आप पढ़ सकते हो, याद थोड़ी करना है अपने को। सो 70% ऑफ द बुक, इसका मतलब नेक्स्ट 5 डेज में अपन एटलीस्ट 3 किताब तो पूरी कर लेंगे। सो फोर्थ जो फर्स्ट क्लास होगी उससे पहले किताबों को एक बार पढ़ के आना, कैसे वो एग्जाम्पल यूज कर रहा है, कैसे वो फैक्ट यूज कर रहा है, कैसे वो हेडिंग है, इस क्वेश्चन को मैं कितने पार्ट्स में सोच रहा हूँ डिवाइड करने का, टॉपर ने कितने पार्ट्स में डिवाइड किया है, एटसेट्रा एंड ऑल। तो कोशिश करना कि फोर्थ जब नेक्स्ट क्लास होगी उससे पहले आपने एक रीडिंग इन बुक्स की लगा ली होगी, ठीक है। एनी अदर डाउट्स? ये फॉर्मूला वाला कुछ नया है, इसको भी कुछ टाइम प्रैक्टिस लगेगा आपको हम जब देंगे तो। एनीवेज, और कोई डाउट, एनीथिंग रिलेटेड? पहले विजन कर लें फिर रिवीजन कर लेंगे। यार फर्स्ट रीडिंग में शॉर्ट नोट्स मत बनाओ, वो फिर फर्स्ट रीडिंग में शॉर्ट नोट्स लॉन्ग नोट्स में कन्वर्ट हो जाता है। तो ऑन स्पेसिफिकली QEP जैसे उसके लिए तो सभी कुछ नया मिलेगा आपको। 60-70% आपको लग रहा होगा अरे कैसे होगा यार, बहुत ज़्यादा है एंड ऑल करके। अब 3-4 रीडिंग तो लगाओ, वो तो बेसिक चाहिए ही चाहिए अपने को। तो शुरू में मत बनाओ नोट्स, मे बी 1.5 महीने बाद you can start making some notes उसके लिए। एनी अदर डाउट्स? ऑनलाइन का बच्चा आपने बोला हिंदी मीडियम का, हिंदी मीडियम की टॉपर्स की बुक कन्वर्ट हो गई हैं, वो मिल जाएंगे आपको हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए। पानी वानी आ रहा है रूम पे, लैंडलॉर्ड अच्छा है नहीं है, और क्या लगता है कहाँ से कर सकता? ऑप्शन तो दे, 4 ऑप्शन दे दे कहाँ कहाँ से कलेक्ट कर सकता है। वहाँ वो मोनू वाला चाय वाला था वो चला गया अभी, वो सूद स्टोर पे तो नया शॉप बन रहा है, वहाँ एक चाय वाला फेमस है ना, क्या नाम है उसका, चाय नहीं पीते हो? यहाँ नहीं रहते, कोई तो रहता होगा। सबसे बढ़िया चाय किसकी है यहाँ? जोशी। बोल दो, इसमें क्या ही बड़ी बात है।
कोई नहीं बताएगा। चाय सुट्टा वाला काम, वो जो नया खुला इधर जाते ही वो लेफ्ट साइड में जो है वो महँगा नहीं है वो। ट्वेंटी स्टूडेंट लाइफ के लिए महँगा है बेटा। तो बुर्जुआ क्लास बन रहा है, देख मैं बता रहा हूँ तेरे को। एवरेज Aspirant की चाय दस रुपए से महँगी नहीं होनी चाहिए, तो तू गलत जा रहा है। नहीं नहीं वो नहीं, उसके लिए तो उस, उस वाले बुक शॉप पे, उस वाले स्टोर पे मिलेगी। सेकेंड फ्लोर पे जा, ले ले किताब यार, और कहाँ मिलेंगी? ऑब्वियसली ऑफिस वाला देगा, और कौन देगा? Any other doubts? Unless and until you will ask, ऐसे कैसे बताएँगे? वो आफ्टर इंट्रोडक्शन में यूज करेंगे, मैं बताऊँगा आपको। ये चल जाएगा ना, फॉर्मूला डायग्राम्स में चल जाता है। डायग्राम्स तो अपने आप को एज्यूम करके तू एक ब्यूरोक्रेट बन गया है, उसमें तुझे फाइल नोटिंग्स लिखनी है। फाइल नोट काम करोगे क्या वहाँ जाके? यही तो करना है, और क्या करना है? फाइल नोटिंग्स जब तू लिखेगा, और क्या तू वहाँ पे एरोज बना सकता है क्या? हाँ बना सकता है ना, क्यों नहीं बना सकता? हाँ, इनफॉर्मल क्या होता है? जब डायग्राम बनेगा तो इनफॉर्मली बनेगा, मतलब फॉर्मल डायग्राम कैसे बनेगा? स्केल लेगा, स्ट्रेट लाइन खींचेगा, ऐसा तो होगा नहीं ना। तो कर्व ही बनना बनेगा ही ना वो तो। सो डायग्राम्स में और फॉर्मूला में आप ये यूज कर सकते हो, बट हाँ जनरल स्टेटमेंट में चलते चलते नहीं करेंगे, वो नहीं चलेगा बिल्कुल भी नहीं वो। और एक्रोनिम्स अपने मन से मत बना देना, क्लाइमेट चेंज को सीसी लिख दिया, वो सब नहीं चलेगा। हाँ आईएमएफ को आईएमएफ लिख सकते हो, उसमें फुल फॉर्म नहीं लिखना, वो चल भी जाएगा इसके लिए, बट वो वाले एक्रोनिम मत लिखना। गवर्नमेंट भी करता है ना, अपन करेंगे ही ना। अब पीएम दिशा को पीएम दिशा ही लिखेगा, थोड़ी फुल फॉर्म लिखेगा उसका। हैंडराइटिंग में एक टॉपर की कॉपी देंगे हम आपको, ऋषभ गर्ग की। म्यूट करना पड़ेगा, मारेगा मुझे नहीं तो, पुलिस वाला है वैसे भी, छोड़ देते हैं, कोई बात नहीं। सो, उनकी जो हैंडराइटिंग थी वो बहुत ख़राब थी, बहुत ही ख़राब। He got third highest in GS, 460। So handwriting से ज़्यादा लेजिबिलिटी पे फोकस करना पड़ेगा अपने को, कि हैंडराइटिंग नहीं है, लेजिबिलिटी पे फोकस करना है। जो जब मैं आंसर चेक करने लगूंगा ना क्लास में भी, मैं कुछ कुछ आंसर लगा के चेक करता हूँ, तब भी बताऊँगा आपको कि क्या करना है। ऑनलाइन वाले बच्चों के लिए भी आप पोर्टल पे अपलोड करोगे और वो देखेगा। अब, अब भूल जाओ कि अच्छी हैंडराइटिंग है, एज्यूम करो कि बहुत खराब है। अब इसकी लेजिबिलिटी पे फोकस करते हैं। क्या है लेजिबिलिटी? जब पॉइंट नंबर वन लिख रहा है और ये स्पेस दे रहा है, वो सेकंड के बाद भी है, वो थर्ड के बाद भी है, वो फोर्थ के बाद भी है। मतलब इवैल्यूएटर को ये पता है कि पॉइंट कहाँ से स्टार्ट हो रहा है। इसमें तो हैंडराइटिंग का कोई गेम नहीं है। जब मैं एक सिंगल स्टेटमेंट लिख रहा हूँ यहाँ से यहाँ तक, so my second statement is not starting from here, it is starting from just below से थोड़ा आगे।
इसमें कोई हैंडराइटिंग का गेम नहीं है। जब मैं अंडरलाइनिंग कर रहा हूं या कुछ और वाले कंपोनेंट्स में कर रहा हूं, तो मुझे अंडरलाइनिंग 60% या 50% ऑफ द पेज नहीं करनी है, it should be 10 to 15% of the page. उसमें भी हैंडराइटिंग का कोई गेम नहीं है। सो हैंडराइटिंग डिसएडवांटेज है किसी सीरियस एस्पिरेंट के लिए तो नहीं, क्योंकि मेरे पास हैं ऐसे एग्जाम्पल जिसमें हैंडराइटिंग बहुत खराब है, लेजिबिलिटी उसने थोड़ा इंप्रूव कर लिया। जैसे जिसकी हैंडराइटिंग खराब है, should avoid using black pen, should avoid using ball pen, blue colour का भी। सो आप ब्लू कलर का जेल पेन यूज करो, थोड़ा नैरो वाला, वो उससे लेजिबिलिटी बढ़ जाता है। तो कुछ छोटे-छोटे एक्रोनिम्स यूज करने पड़ेंगे, छोटे-छोटे कंपोनेंट, जिससे अपना काम चल जाएगा। तो और होता है समोसे के साथ लाल चटनी मत खाओ, वो सारी चीज़ें हैं जो करनी पड़ेंगी। सुने ये जोक वोक नहीं सुने? सब पढ़ाई में ही मग्न हो सब। डीयू के बच्चे हो क्या? हाँ लग भी रहा है। और कोई डाउट? टाइम तो लगेगा, बट ये सही है जो तू कर रहा है वो है सही। हाँ कुछ को तो आउटसोर्स करना पड़ेगा ना तेरे को मेरे जैसे के लिए। तो गाड़ी खरीदनी है तो गाड़ी खरीदेगा ना भाई। तो रिवी-, दोनों चीजें नहीं हो सकती। अगर तू नोट्स अच्छे बना रहा है तो उसके रिवीजन में टाइम नहीं लगना चाहिए, और अगर तेरे को रिवीजन में ज्यादा टाइम लग रहा है तो तू नोट्स अच्छे नहीं बना रहा है। सुबह सुबह 6 बजे उठना, अरे सीरियसली रिटेंशन मॉर्निंग टाइम की सबसे ज्यादा होती है। तुझे क्यों लग रहा है मैं मजाक कर रहा हूं? मैं वेरी सीरियस फैकल्टी, नींद भी आती है सुबह। अब ये तो यूट्यूब पे जा रहा है, but I have solutions, but ये आज वाला वीडियो यूट्यूब पे जा रहा है, कल बताएंगे। नहीं नहीं, आइडियली आपको रात को जल्दी सोना चाहिए, 2 बजे 3 बजे के आसपास में। तो 3 बजे सोएगा, 6 बजे उठेगा तो नींद तो आएगी। आइडियली उठना चाहिए, 6 नहीं तो 7 उठेगा बेटा, उठेगा। एक बार मेंस के करीब तो पहुंच। जब उस मेंस की 5 दिन की साइकिल में तू जाएगा ना, जब सब दुनिया भ्रम लगेगी, तो तुझे 9 बजे जब तेरा टेस्ट शुरू है तो कितने बजे उठेगा? टेस्ट सेंटर में 9 बजे टेस्ट शुरू है, कितने बजे उठेगा? हो गया ना फिर problem solve, L H S equals to R H S. नहीं नहीं, 6 नहीं तो 7, 7:30 के आसपास। एस्पिरेंट लाइफ है, एंजॉय थोड़ी कर रहे हैं यार अपन। It was our decision to come and live in this hardship of preparation. Job करो ना आईटी सेक्टर में, 3 बजे सो आराम से, कौन सुबह उठने वाला? वर्क फ्रॉम होम चल रहा है आजकल। यूरोप यूरोप शिफ्ट हो जाओ। एक नया कंसेप्ट सुना मैंने यूरोप में चल रहा है, बर्न आउट।
आप एक साल की छुट्टी ले सकते हो बर्नआउट में, सैलरी भी मिल रही है, you just have to से नहीं मैं थक गया, that's it. Every day in the morning you have the option to say नहीं I slept very late last night, तो आज मैं काम नहीं करूंगा, पैसा भी मिल रहा है इसका, तो फिर शिफ्ट, वो एक option. Anyways, any other logical doubts? कोई डाउट नहीं है? मैं पढ़ा दूंगा, सब आएगा। बजट की क्लास हो गई, इकोनॉमिक सर्वे की पांच क्लासेस होंगी, वो सब मैं पढ़ाऊंगा इसी में। कौन से सर्कल वाले दो तीन थे, एक तो था जो वर्चुअस साइकिल या विशियस साइकिल बता रहे हैं, और एक हब एंड स्पोक वाले। हब एंड स्पोक वाले की उम्र खत्म हो गई है बेटा अब। सो यूजुअली हाँ कि ये सर्कल बना दिया और दिस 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 दिस, अब वो उससे मार्क्स नहीं मिलेंगे। अपने लिए तो हर चीज़ मार्क्स है, अगर किसी चीज़ करने से मार्क्स मिल रहा है दैट इज गुड, नहीं मिल रहा है दैट इज नॉट गुड। ऐसा भी तो होता है जैसे आप जब इंटरव्यू का फेज आता है तो आपको पता है कुछ यूपीएससी में चेयर होती हैं, दस हैं मैक्सिमम, बट पाँच छः पाँच छः के आसपास में इंटरव्यू लेते हैं। जो नया चेयर आता है यूजुअली गिव्स लेस मार्क्स, उनका एवरेज कम रहता है, एक सौ अस्सी, एक सौ पचासी, एक सौ नब्बे पे ख़त्म कर देते हैं, एक दो को ज़्यादा देते हैं। Over a period of time जब उनका सेकंड ईयर होता है, थर्ड ईयर होता है, तब दो सौ, दो सौ एक, दो सौ पाँच यहाँ तक भी जाता है एटसेट्रा। वैसे ही इवैल्यूएशन में भी होता है, अगर कोई नया इवैल्यूएटर आएगा तो हो सकता है इस पर भी मार्क्स दे दे। यूजली एक इवैल्यूएटर यूपीएससी के साथ दस साल के लिए रहता है, तो अगर कोई नया आएगा तो मार्क्स दे देगा, बट यूजली नए तो कम ही आते हैं, दस साल के लिए है तो, तो पुराने वाला होगा वो मार्क्स नहीं देगा, बिकॉज वो दो हज़ार सत्रह, अठारह, उन्नीस के बाद में। हर कोई अगर सेम ही काम कर रहा है तो फिर एवरेज हो जाएगा ना, मार्क्स नहीं मिलता, इसलिए नहीं। एनी अदर डाउट्स? डन, फिर चले, चलो फिर फोर्थ को मिलता है। तब तक तुम्हें होमवर्क मिला है कि बुक्स के आंसर्स पढ़ के आने हैं, उनको याद मत करना, बिकॉज वही हैं, अ, पीवाईक्यू क्वेश्चंस में भी, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का टेस्ट होगा वो भी वही है। तो just give one reading to it and make at least two pages के नोट्स कि यार जो एग्जाम्पल्स हैं वो ऐसे लिखने हैं कि क्या एक टॉपर कितने पॉइंट्स में एग्जाम्पल लिखता है, एक टेन मार्कर क्वेश्चन में कितने एग्जाम्पल्स होने चाहिए, या कितना केस स्टडीज लिखना चाहिए, एग्जाम्पल कैसे लिखना चाहिए, वो सारी चीजें लर्न करनी है बस अपने को, है ना। डोंट रीड द मतलब डोंट क्रैम द कंटेंट। ठीक है, ओके, थैंक्स गाइस, बाय।